Hello students, welcome back to organise knowledge channel. आज की इस वीडियो में बच्चों हम डिस्कस करेंगे worksheet number 23 for class seventh. विज्ञान की बच्चों ये worksheet है जो आपके लिए 18 दिसंबर 2020 के लिए शेड्यूल की गई है। आज की worksheet में बेटा हमारा चैप्टर टू प्राणियों में पोषण वो कंटिन्यू है। और अभी तक बेटे आपने अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो रेड बटन प्रेस करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन भी प्रेस कर लें ताकि आप बच्चों को हर वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। सो let's start प्राणियों में पोषण। आज की worksheet बेटा आपके लिए काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है क्योंकि आज इसमें आप कुछ जो है रोचक जानकारी आपको यहाँ पर मिलेगी आमाशय के बारे में। एक रोचक कहानी है ये, किसकी? आमाशय की। एक विलक्षण दुर्घटना द्वारा आमाशय की कार्य प्रणाली की खोज हुई। क्या आपने कभी सोचा है कि आमाशय जो है वो कैसे भोजन को पचाता है, कैसे उसमें खाना वो आमाशय से जो क्षुद्रांत्र है, छोटी आंत, उसमें जाता है, ठीक है। तो इसके बारे में किसने और कैसे जो है पता लगाया? सन 1822 ईस्वी में एलेक्सिस सेंट मार्टिन ये नामक व्यक्ति, उनकी गोली लगने के कारण वो बुरी तरह से घायल हो गई। गोली से वक्ष क्षतिग्रस्त हो गया, ठीक है, और आमाशय में एक छिद्र हो गया। वक्ष यानी बेटा जो छाती है वो क्षतिग्रस्त हो गई और आमाशय जो पेट है उसके अंदर क्या हुआ, एक छिद्र हो गया। उसे विलियम ब्यूमांट नामक अमेरिकी सैनिक चिकित्सक के पास ले जाया गया। उसे कहाँ लेकर जाया गया? विलियम ब्यूमांट नामक अमेरिकी सैनिक चिकित्सक के पास, ठीक है। ये डॉक्टर हैं जो वहीं आर्मी में जहां भी ये घायल हुए थे वहां पर उनको ले जाया गया। चिकित्सक ने उनकी जान तो बचा ली, परंतु वह आमाशय का छिद्र भली भांति बंद न कर सका। तो उन्होंने जान तो उनकी बचा ली, लेकिन जो पेट में उनके छिद्र हुआ था गोली लगने के कारण, वो उनको भली भांति बंद न कर सका और उसने छिद्र को पट्टी से ढक दिया। उसके बाद क्या हुआ, ब्यूमांट को छिद्र में से आमाशय के अंदर झांकने का दुर्लभ अवसर प्राप्त हुआ। तो उन्होंने आमाशय के अंदर जो है झांक कर उसमें होने वाली जो भी प्रक्रिया थी उसको देखा और उसने कुछ रोचक प्रेक्षण किए। रोचक प्रेक्षण क्या थे? ब्यूमांट ने देखा कि आमाशय भोजन का मंथन कर रहा था। तो ब्यूमांट ने क्या देखा बेटा, आमाशय में भोजन का मंथन हो रहा था। मंथन यानी भोजन का पाचन हो रहा था। पाचन कैसे होता है कि जो आमाशय की जो स्तर है, ठीक है, आमाशय के अंदर की जो लेयर है बेटा, परत है, उसमें से हाइड्रोक्लोरिक अम्ल निकलता है। गैस्ट्रिक जो जो जठर ग्रंथियां हैं वो जूस बाहर निकालती हैं, रस निकालती हैं, जिसको हम क्या कहते हैं, पाचक रस कहते हैं। इसकी भित्ति से तरल स्रावित हो रहा था जो भोजन को पचा सकता था। उसने यह भी देखा कि आमाशय क्षुद्रांत्र में तभी खुलता है जब आमाशय में भोजन का पाचन पूरा हो जाता है। तो आपने पूरी प्रणाली पढ़ी हुई है जब आमाशय के अंदर भोजन पूरी तरह से पाचित हो जाता है तभी वह कहाँ जाता है, तभी वह क्षुद्रांत्र में जाता है। तो ये पूरी प्रणाली ब्यूमांट ने जो है इस छिद्र में से आमाशय के अंदर देखी। ठीक है, नेक्स्ट देखिए बेटा दस्त। तो इसमें आपने यही पढ़ा कि किस तरह से ब्यूमांट ने जो हमारा आमाशय है उसमें कैसे प्रक्रिया होती है उसके बारे में जो है उन्होंने पता किया। दस्त क्या है? वह स्थिति जिसमें कभी-कभी व्यक्ति को जल रूपी पतले मल के बार-बार निष्कासन की आवश्यकता होती है। इस उस स्थिति को हम क्या कहते हैं? दस्त कहते हैं। जो हमारा मल है वो जो है कैसा हो जाता है, बिल्कुल जल रूपी हो जाता है और उसको बार-बार जो है शरीर से निष्कासन की आवश्यकता होती है। यह संक्रमण, खाद्य विषाक्तता अथवा अपच के कारण होता है। किसी तरह का हमारे अंदर संक्रमण हो जाए, फूड पॉइजनिंग हो जाती है, खाद्य विषाक्तता यानी फूड पॉइजनिंग हो जाए, कुछ गलत खा लेते हैं, ठीक है, या किसी तरह का जंक फूड जो है वो ज़्यादा खा लेते हैं, कुछ इस तरह से जो है हम कुछ गलत, हमारे खाने की प्रक्रिया कुछ गलत हो तो उससे जो है यह हो सकता है। भोजन का अच्छी प्रकार से पाचन ना हो तो इसके कई सारे कारण होते हैं। भारत में विशेषकर बच्चों में यह अति सामान्य स्थिति है। तो भारत में बच्चों में जो है ये ज़्यादा होता है। चरमावस्था में यह घातक भी हो सकता है, यानी जब ये जो दस्त हैं ये जरा ज़्यादा हो जाएं, चरम अवस्था यानी बहुत ज़्यादा हो जाएं, तो क्या होगा, हमारे शरीर से पानी का लॉस होता है बेटा। पानी जो है उसको वो अत्यधिक मात्रा में शरीर से बाहर चला जाता है, जिसके कारण जो है क्या हो सकती है, मृत्यु भी हो सकती है। इसका मुख्य कारण शरीर से जल एवं लवण की अत्यधिक क्षति होना है। ठीक है, इसे सहजता से नहीं टालना चाहिए। चिकित्सक के पास जाने से पूर्व ही रोगी को उबाल कर ठंडा किए हुए जल में एक चुटकी नमक और चीनी घोलकर पिलाना चाहिए। इसे जीवन रक्षक घोल अथवा ओ आर एस कहते हैं। तो देखिए बेटा, आपने भी इसका नाम सुना होगा। ओ आर एस क्या है, जो छोटे बच्चों को जो है पानी में घोलकर दिया जाता है। तो इसमें क्या है कि अगर इस तरह से बहुत ज़्यादा अगर ये दस्त अपनी चरम अवस्था में पहुंच जाते हैं तो हमें क्या करना चाहिए, हमें रोगी को जो है गर्म पानी उबाल कर उसको पहले ठंडा कर लें और उसमें एक चुटकी नमक डाल लें और चीनी उसमें घोलकर वो जो है लगातार पिलाते रहना चाहिए, ताकि शरीर में जल और जो लवण है उनकी जो है कमी ना हो। और इसको हम क्या कहते हैं, इस घोल को जो हमने घोल बनाया है इसको हम जीवन रक्षक घोल अथवा ओ आर एस कहते हैं। ठीक है, क्या कहेंगे, इसका नाम क्या है, जीवन रक्षक घोल। उसके बाद देखिए नोट दिया गया है, जल रूपी मल के निष्कासन से किसी व्यक्ति के शरीर में होने वाली पानी की कमी को निर्जलीकरण कहा जाता है। तो देखिए क्या होता है, निर्जलीकरण का मतलब क्या है कि जल का निकलना। सो जल रूपी मल के निष्कासन से किसी व्यक्ति के शरीर में जल रूपी जो मल है वो बार बार निकलता है तो उसके व्यक्ति के शरीर में पानी की कमी हो जाती है और ये प्रक्रिया क्या है, ये प्रक्रिया निर्जलीकरण है, यानी जल का निकलना। रोगी को नियमित रूप से जीवन रक्षक घोल देकर दस्त के दौरान शरीर के निर्जलीकरण को रोका जा सकता है। तो जब इस तरह अगर कोई रोगी बीमार है तो उसको बार बार हम जीवन रक्षक घोल या ओआरएस देकर उसके शरीर से हम पानी की कमी को रोक सकते हैं, ठीक है। और इससे फिर बहुत ज़्यादा जो है निर्जलीकरण नहीं होगा और रोगी वो जो है ठीक हो सकता है जब तक कि डॉक्टर के पास उसको नहीं लेकर जाया जाता, ठीक है। तो अगर डॉक्टर के पास जाने से पहले ही उसके शरीर में पानी का बहुत ज़्यादा लॉस हो जाएगा तो उसकी मृत्यु भी हो सकती है। अब देखिए प्रश्न दिए गए हैं। पहला प्रश्न क्या है, ओआरएस का अन्य नाम क्या है, लिखिए। तो बेटा ये इसका आंसर रहेगा, छोटे छोटे आंसर हैं इसके, आप ध्यान से कीजिएगा। ओआरएस का अन्य नाम क्या है, जीवन रक्षक घोल, ठीक है, जीवन रक्षक घोल, ये इसका आंसर हो जाएगा एक का, ठीक है। प्रश्न दो है, उस स्थिति का नाम लिखिए जिसमें कभी-कभी व्यक्ति को जल रूपी पतले मल के बार-बार निष्कासन की आवश्यकता होती है। तो वो स्थिति क्या है बेटा, वो स्थिति होती है दस्त लगना, ठीक है। ये आप आंसर लिख देंगे और इसका कंप्लीट आंसर यहाँ से लिख लीजिए। वह स्थिति जिसमें कभी-कभी व्यक्ति को जल रूपी पतले मल का निष्कासन की आवश्यकता होती है उस स्थिति को दस्त कहते हैं। तो ये बेटा आपका जो है बिल्कुल एकदम प्रॉपर आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर टू का। उसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर थ्री क्या है, दस्त संक्रमण कैसे होता है। तो हमने अभी पढ़ा कि यह संक्रमण यह संक्रमण खाद्य विषाक्तता अथवा अपच के कारण होता है। तो ये आपका प्रश्न तीन का उत्तर होगा। नेक्स्ट करेंगे प्रश्न चार क्या है, आमाशय की कार्य प्रणाली की खोज करने वाले व्यक्ति का नाम लिखिए। तो बेटा आमाशय की कार्य प्रणाली का खोज किस व्यक्ति ने की थी, विलियम ब्यूमांट ने की थी, ठीक है, विलियम ब्यूमांट। ये आपका प्रश्न चार का उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए प्रश्न पांच क्या है, घर पर जीवन रक्षक घोल को कैसे बनाया जा सकता है। तो बेटा हमने अभी पढ़ा घर पर जो है जीवन रक्षक घोल कैसे बनाया जा सकता है, उबाल कर ठंडा किए हुए जल में, ठीक है, देखिए यहाँ से आप लिख लीजिएगा, उबाल कर ठंडे किए हुए जल में एक चुटकी नमक एवं चीनी घोल कर, चीनी घोल कर, उसके बाद आपको दिया गया है ना जीवन, चीनी घोल कर जीवन रक्षक घोल बनाया जा सकता है। तो आगे बेटा आप एक यहाँ पे लिख दीजिए, लिख दीजिएगा, घोल कर जीवन रक्षक घोल बनाया जा सकता है। ठीक है, तो ये आपका उत्तर हो जाएगा। यहाँ से लेकर उबालकर ठंडे किए हुए जल में एक चुटकी नमक एवं चीनी घोलकर जीवन रक्षक घोल बनाया जा सकता है। तो यहाँ तक आपका ये जो है क्वेश्चन नंबर पाँच का उत्तर हो जाएगा। तो ये थी बच्चों आपकी बेटा आज की SCIENCE की WORKSHEET। काफ़ी इजी WORKSHEET है ये। I hope आपको सारे क्वेश्चंस क्लियर हैं, टॉपिक क्लियर है। कोई भी डाउट है कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हो। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर जरूर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। And thanks for watching, have a nice day.